हे गाइस, वेलकम बैक टू दी अंकित शाशोट्स यूट्यूब चैनल। इस दुनिया में हर चीज के बनने वह उसकी उत्पत्ती के पीछे कोई ना कोई इतिहास जरूर छिपा होता है। इसी प्रकार आज हम बात करेंगे हवाई चपलों की हम सबने बचपन से ही हवाई चपल का नाम सुना है। इसका इस्तिमाल हम सभी रोजाना करते हैं। दुनिया की अलग-अलग जगहों पर हवाई चपल का इस्तिमाल काफी लंबे समय से किया जा रहा है। वहीं समय के साथ साथ इसके डिजाइन और रंग भी बदलते रही हैं, लेकिन इस बदलाव के बावजूद इसके इस्तिमाल में कोई कमी नहीं आई है, आप भी बचपन से इसका इस्तिमाल कर रही हैं, लेकिन क्या आपने कभी इस बात पर गौर किया है कि आखिर हवाई चप और दिशल्ड को कई सारे नामों से जाना जाता है। भारत में इसे हवाई चपल कहते हैं। इस चपल का डिजाइन काफी पुराना है, जो लंबे वक्त से चलाा रहा है। वाई चपल पहनने के बाद ऐसा नहीं है कि कोई व्यक्ति हवा में उड़ने लगता है। लेकिन हो सकत कि इसे पहनने के बाद चलने में काफी रिलाक्स और हल्का महसूस होता है। इसलिए इसे हवाई चप्पल कहा जाता हो हालां की इसका सही तर्क इस वीडियो मी दिया गया है। दरसल हवाई चप्पल का नाम उसकी उत्पती से जुड़ा हुआ है। इतिहास कारों के अनुसार अमेरिका में एक आइलाइंड है हवाई आइलाइंड उस आइलाइंड पर एक खास तरह का पेड मिलता है जिसे टी के नाम से जाना जाता है। इस पेड के जरिये ही एक रबर जैसा फैबरिक तयार किया जाता है जो काफी लचिला होता है। इसी फैबरिक से चप्पल जाती थी। इन्हें जोरी कहते थे। माना जाता है कि अमेरिका के हवाई आईलांड में काम करने के लिए झापान से ही मजदूर भेजे गए थे। ये मजदूर जापान की चपपल पहनकर हवाई गए थे। उसके बाद दुनिया भर में हवाई चपपल मशूर हो गई, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फोर्मेटिव लगा होगा, बहुत बहुत धन्यवाद